हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका the traders compass की एक और लाइव वीडियो में। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एंट्री बना ली है, आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर Nifty 21,500 का कॉल ऑप्शन मैंने ओपन कर रखा है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ एंट्री बन चुकी है। ये मैं यहाँ पर स्कैल्पिंग ट्रेड करने वाला हूँ, आप लोग देख सकते हैं। जैसे ही मैंने ऑर्डर पंच किया और मार्केट यहाँ से ऊपर जाता हूँ, हमें नज़र आ रहा है 231 के अराउंड मेरी एंट्री हुई है। मेरा जो टारगेट होने वाला है वो मैक्सिमम, मतलब जितना भी हमें मिलेगा वो हम स्पॉट चार्ट के अकॉर्डिंग ही रखेंगे। तो यहाँ पर हमें 20 पॉइंट के अराउंड तो मिल ही जाएगा। तो 251 के अराउंड जैसे हमें मिलेगा हम लोग अपनी पोजीशन को एग्जिट कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर Nifty अभी भी हमारी डायरेक्शन में चल रहा है, तो देखते हैं कि हमें कितना मिल पाता है। और जो इसके पीछे का रीज़न है कि आखिर मैंने क्यों इस ट्रेड को लिया और मैं यहाँ पर क्यों ये scalping कर रहा हूँ, वो मैं आपको अभी स्पॉट चार्ट पर बताऊँगा। फ़िलहाल इस ट्रेड को हम चलने देते हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने रनिंग कैंडल पे ही एंट्री ले ली, आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि जो टॉप है वो ब्रेक नहीं हुआ था, इसलिए हमने रनिंग कैंडल पे एंट्री ली। तो मैं अभी आपको बताऊंगा कि कहाँ पर हमें रनिंग कैंडल पे एंट्री लेनी है और मैंने यहाँ पर क्यों रनिंग कैंडल पे एंट्री ली।
क्योंकि यहाँ पर मेरी जो साइकोलॉजी है वो
ये कहती है कि जैसे ही ये कैंडल क्लोज होगी तो बहुत सारे जो रिटेलर्स हैं वो यहाँ पर एंट्री बनाएंगे। ओ फिलहाल हमारा टारगेट आ चुका है, नियरली हमारे टारगेट के अराउंड Nifty आ चुका है। तो जैसे ही टारगेट हिट होता है हम लोग अपनी पोजीशन को एग्जिट करना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मार्केट थोड़ा ऊपर निकला है, थोड़ा सा वेट करेंगे हम लोग, और जैसे यहाँ पर थोड़ा सा मोमेंटम आता है हम लोग एग्जिट कर लेंगे। थोड़ा सा एक और मोमेंटम आए तो थोड़ा सा हम लोग थोड़ा वेट करेंगे, फिर हम लोग इसको एग्जिट कर लेंगे। तो यहाँ पर 251 से ऊपर तो मार्केट निकल चुकी है। तो आप लोग देख सकते हैं 21 22 पॉइंट के अराउंड हमें मिल चुका है। तो यहाँ पर हम लोग पोजीशन एग्जिट कर लेंगे। तो सारी पोजीशन मैंने एग्जिट कर ली है, आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर Nifty का कॉल चल रहा था और हमने यहाँ पर रनिंग कैंडल पर एंट्री बना ली। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं 10:42 पे मैंने एंट्री की थी और 10:44 में मैंने एग्जिट कर लिया। सिर्फ 2 मिनट में मैंने यहाँ पर 20 पॉइंट कैप्चर कर लिए हैं। हाँ, तो मैं कह रहा था कि जैसे ही ये कैंडल क्लोज होगी तो यहाँ पर बहुत सारे रिटेलर्स अपनी एंट्री बनाएंगे और ऑपरेटर्स वहीं से मार्केट को रिवर्स कर देंगे। तो यही बस साइकोलॉजी थी और इस साइकोलॉजी को और भी डीप से समझने के लिए हम लोग स्पॉट चार्ट पर चलेंगे और जानेंगे कि वहाँ पर आखिर ऐसा मैंने क्यों किया कि मुझे मेरे को रनिंग कैंडल पर ही एंट्री लेनी पड़ी। तो कैंडल क्लोज हो चुकी है, थोड़ा और यहाँ पर ऊपर प्रीमियम जा रहा है, आप लोग देख सकते हैं 255 के अराउंड है। तो लेकिन हम लोग एग्जिट कर चुके हैं। तो चलिए अब हम लोग स्पॉट चार्ट पर चलते हैं और देखते हैं कि आखिर मैंने ये एंट्री कहाँ पर ली। तो यहाँ पर मैंने स्पॉट चार्ट ओपन कर लिया, आप लोग देख सकते हैं कि इस तरीके से Nifty लगातार अपसाइड मोमेंटम कर रहा है। और यहाँ अब आप लोग देख सकते हैं कि मैंने कहाँ पर एंट्री ली। यहाँ आप लोग देखिए, यहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेशन हुआ तो जो रिटेलर्स हैं वो इसके ब्रेकआउट का वेट कर रहे होंगे और उसके बाद सोच रहे होंगे कि हम यहाँ से एंट्री बनाएंगे। लेकिन मैंने क्या किया, मैंने ही यहाँ पर रनिंग कैंडल पर ही एंट्री ले ली। आप लोग देख सकते हैं ये जो बड़ी ग्रीन कैंडल आपको दिख रही है, यहाँ पर मैंने एंट्री ली और यहाँ पर मैंने एग्जिट कर लिया। तो जैसे ही ये क्लोज हुई उसके बाद रिटेलर्स ने एंट्री किया और ट्रैप हो गए। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जैसा मैंने सोचा था वैसा ही हुआ। जैसे ही यहाँ पर रिटेलर्स ने अपनी एंट्री बनाई पूरा Nifty रिवर्स हो गया, आप लोग देख सकते हैं, और सारे स्टॉप लॉस यहाँ पर हंट हो चुके हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपको स्कैल्पिंग करनी है। आप लोग देख सकते हैं इस तरीके की साइकोलॉजी आपकी होनी चाहिए कि जैसे ही हमने एग्जिट किया वैसे ही पूरा Nifty यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दूसरी कैंडल पूरी रिवर्स हो गई और जितना भी प्रीमियम इस पर बढ़ा था वो पूरा रिवर्स हो चुका है। तो I hope कि आप लोगों को सीखने को मिला होगा और वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।